नई शिक्षक, नई बेसिक शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे सभी साथियों को विकास मिश्रा का नमस्कार। साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, आप सभी पिछले एक वर्षों से, पिछले एक वर्ष ही क्या ये समझ सकते हैं कि डेढ़ वर्ष से नई शिक्षक भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं बेसिक शिक्षा विभाग में। लेकिन उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षक भर्ती अपने आप में एक टेढ़ी खीर होती है। आए दिन कोई न कोई व्यक्ति आकर के कोई न कोई रिट या कोई न कोई बाधा उत्पन्न उत्पन्न करता है और ये बाधा उत्पन्न करने वाले हमारे अपने ही, अपने बीच के साथी लोग होते हैं। लेकिन साथियों, कहा जाता है कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। हमारे प्रदेश के वे साथी जो मुझसे अब से पहले जुड़े हुए हैं 2011 से जो भी साथी जुड़े हुए हैं, वे जानते हैं कि हमने संघर्ष किया है। सफलता और असफलता प्राप्त होना अलग बात है। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है कि परिणाम की चिंता किए बगैर हमें अपने अपने कर्म को करते रहना चाहिए। साथियों, अभी पिछले माह दिसंबर में, दिसंबर 2022 में शासन के द्वारा एक आदेश सभी बीएसए को भेजा गया है, जिसमें उत्तर प्रदेश के अंदर कितने बेसिक शिक्षा विभाग में पद रिक्त हैं, इसका ब्यौरा मांगा गया है। कई जिला के बीएसए महोदय ने उसका लेखा जोखा बना करके भेज भी दिया है, उस पर कार्य चल भी रहा है और जो दो तीन जिलों का डाटा अब तक प्राप्त हुआ उसके आधार पर काफ़ी अच्छी संख्या सामने निकल करके आ रही है। इस हिसाब से जो हमारे साथी पचास हज़ार या इक्यावन हज़ार पदों की मांग कर रहे हैं, वो मुझे नहीं लगता है कि उचित है। आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जोड़ी जाएं, इसके लिए एकजुट होकर के प्रयास करना चाहिए। साथियों, हमारे जो साथी चाहे बीटीसी के साथी हों, चाहे बीएड के साथी हों, चाहे डीएल डीएलएड के साथी हों, आपसी डिस्प्यूटेड को मिटा करके एक साथ मंच पर आना चाहिए। देखिए, सरकार हमेशा से ये चाहती है कि रोजगार तो दिया जाए, लेकिन रोजगार को चुनाव, चुनावी मुद्दा बना करके उसका लाभ लिया जाए। तो साथियों, ये जो आपका वर्ष तेईस है, ये मान के चलिएगा कि उत्तर प्रदेश के, हमारे देश के अंदर लोकसभा के चुनाव होने जा रहे हैं, उसको ध्यान में रखते हुए सरकार ये चाहेगी कि इस भर्ती इस भर्ती से युवाओं को तो रोज़गार दिया जाए, साथ ही उसके बदले में सरकार को भी कुछ प्राप्त हो। हमारे प्रदेश के मुखिया माननीय मुख्यमंत्री योगी जी भी रोज़गार की बात करते हैं और उन्होंने रोज़गार दिया भी है। यद्यपि किसी भी सरकार के लिए सभी को रोज़गार दे पाना तो संभव नहीं है, लेकिन हाँ, जो हमारे साथी प्रतिभावान हैं, उन सभी को ए, को एक अच्छे प्लेटफॉर्म पर ला करके रोज़गार देने के लिए सरकार प्रयत्नशील है और उसमें रोज़गार दिया भी गया है। ये बात दूसरी है कि किसी का चयन हुआ है, किसी का नहीं हुआ है, खैर ये अलग की बात है। साथियों, आप लोग देख रहे होंगे इस समय उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का एक मैटर भी अभी माननीय हाई कोर्ट लखनऊ में लंबित है। अड़सठ अड़सठ सौ सीटों को लेकर के उम्मीद करता हूँ कि शीघ्र ही उसका निर्णय फरवरी तक आ जाएगा, जहाँ तक ऐसा है। मैं तो चाहूँगा कि सभी वर्ग के साथियों का कल्याण हो, क्योंकि हमारे संघर्ष में हमारे सभी वर्गों के साथी, चाहे सामान्य वर्ग के साथी हों, चाहे ओबीसी के साथी हों, एससी के हों साथी या एसटी के साथी हों, सभी लोगों ने उसमें योगदान दिया है और उसका मैं उम्मीद करता हूं कि पॉजिटिव हल निकलेगा। मैं आप लोगों से ये कहूँगा कि अपना हर जिले का एक बढ़िया सा एक संगठन बना के तैयार करें, जो अपने क्षेत्रीय विधायकों से, सांसदों से मिल करके नई भर्ती के लिए प्रयत्नरत रहे, प्रयासरत रहे। साथियों, ये चुनावी वर्ष है, इसका आने वाले समय पर बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा। तो साथियों, मैं इतना कहना चाहूँगा कि आप लोग आप लोग अपनी तैयारी करते रहें। तैयारी करने के साथ साथ में जनप्रतिनिधियों से भी संपर्क करते रहें, ट्विटर पर भी लगातार ट्रेंड कराते रहें। मौका पा करके आप बेसिक शिक्षा निदेशालय जाकर के श्री विजय किरण आनंद जी से भी संपर्क कर सकते हैं, अधिकारियों से भी संपर्क कर सकते हैं और अपनी बात को रख सकते हैं। साथियों, मेरे बहुत से साथियों ने प्रश्न किया कि क्या नई टेट होगी कि नहीं होगी, तो अभी पिछली टेट की मार्कशीट ही नहीं बांटी गई है। सुपर टेट की बात कही जा रही है, तो सुपर टेट तो होगा, लेकिन अभी इस बारे में कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। साथियों, रात के लगभग साढ़े ग्यारह बज चुके हैं, तो मैं बहुत ज़्यादा समय तो आपका नहीं लूँगा, लेकिन वो साथी, ऐसे साथी जो भविष्य की बेसिक शिक्षा भर्ती के लिए तैयारी कर रहे हैं, मैं उनसे इतना ज़रूर कहूँगा कि आप मुझसे जुड़े रहिए। मैं आपको हर चीज़ की जानकारी समय समय पर उपलब्ध कराता रहूँगा। जो भी मामला, जो भी जानकारी मेरे संज्ञान में आएगी, मैं आप लोगों तक उपलब्ध कराता रहूँगा। मेरा उद्देश्य है कि हमारे जितने भी साथी, चाहे बीएड के साथी हों, चाहे बीटीसी के साथी हों, चाहे डीएलएड के साथी हों, उनको ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार मिले, वो शिक्षा विभाग में आकर के हमारे राष्ट्र की सेवा करें, भारत को एक सशक्त भारत बनाने में अपना सहयोग प्रदान करें। लेकिन इतना ज़रूर कहना चाहूँगा कि आप यूनाइट रहें, ठीक है, और अपनी बात को अधिकारियों तक भी पहुंचाते रहें। साथियों, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको मैं आप लोगों तक शेयर करना चाहता हूं, लेकिन आप लोग अभी नए हैं। देखिए, एक मैटर बहुत अभी हमारे साथी इस पे कमेंट करेंगे कि ये मामला सर्वोच्च न्यायालय में है, तो बीएड और बीटीसी को लेकर के उस पर मैंने एक दिन वीडियो एक डाला था, शायद अगर आपने नहीं देखा हो तो आप उसको देख सकते हैं कि उसका संभावित मतलब क्या परिणाम आने वाला है। तो निश्चित रूप से मैं कहूँगा कि वो सरकार का काम है, और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि भारत का जो राजपत्र होता है उस पर कोई भी चीज़ लिखी हुई होती है तो उसका अपना एक महत्व होता है। बाकी आप सभी लोग विद्वान व्यक्ति हैं, शिक्षित हैं, जानते हैं कि निर्णय क्या आएगा। निर्णय जो भी हो, हमें सहर्ष स्वीकार करना चाहिए, हमें अपनी योग्यता पर भरोसा रखना चाहिए। साथियों, मैं इतना कहूँगा कि आप लोग मुझसे जुड़िए, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि शिक्षा, बेसिक शिक्षा विभाग की या जूनियर की कोई भी खबर आप तक नहीं छूटेगी, हर खबर आप तक मिलेगी। बस करना क्या है, अगर आपको मेरी बात पर विश्वास है और ट्रस्ट है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और देखिएगा, जिस सब्सक्राइब करिएगा जिससे कि हर सूचना आप तक पहुंचती चले रहे। बहुत ज़्यादा बात करके ना कहते हुए मैं अपनी बात को यहीं पे विराम करूंगा कि आप लोग लगे रहिएगा। निश्चित रूप से जो नए आयोग का गठन हुआ है, इससे भर्तियों के निस्तारण में बहुत ही जल्द तीव्रता आएगी और बहुत ही जल्दी आशा करता हूं कि हमारे जो नए साथी, नई शिक्षक भर्ती के साथी हैं बेसिक विभाग में, वो 2024 के अंत तक अपने विद्यालयों में होंगे और इस भारत माता की सेवा कर रहे होंगे। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम करता हूं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर जरूर करें अपने सभी साथियों तक। दूसरी चीज़ मैं कहूँगा कि सुपर टेट परीक्षा आसान नहीं होती है, उसमें हिंदी भी पूछी जाती है और इंग्लिश भी पूछी जाती है। तो इंग्लिश की तैयारियों को लेकर के मैंने अपना एक चैनल बना रखा है, English World with Vikas sir. वहाँ पर मैं आपको पूरी जानकारी, पूरे सिलेबस को निःशुल्क आप लोगों की सेवा में प्रस्तुत करने के लिए तैयार हूँ। आप लोग जुड़िएगा, उसका लाभ उठाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि। आपका भविष्य मंगलमय हो, इन्हीं कामनाओं के साथ आपका साथी विकास मिश्रा। नमस्कार। जय हिंद, भारत माता की जय।